तो इन पकौड़ों की आवाज़ से ही आपको पता चल गया होगा कि हमारे ये पकौड़े कितने ज़्यादा kurkure बनकर तैयार हुए हैं। हेलो एवरीवन, आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू और प्याज की बहुत ही सिंपल और kurkure मज़ेदार पकौड़े की recipe. आप इस रमज़ान iftar में इसे ज़रूर बनाइए, बहुत मज़े के लगते हैं। तो चलिए ये recipe बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज लेकर इसे स्लाइसेस में कट कर लिया है और बहुत बारीकी के साथ मैंने इसे कट किया हुआ है। और साथ ही मैंने लिया हुआ है दो मीडियम साइज़ के आलू और उसे भी मैंने इस तरह स्ट्रिप्स में कट कर लिए हैं, बारीक बारीक ही कट करना है। तो इसे कट कर कर मैंने इसे पानी में डाल दिया है। और अब लेते हैं एक बाउल और उसमें हमें डाल देना है प्याज। और प्याज डालने के बाद इसी में हमें ऐड कर देना है इन आलूओं को। तो सारे आलू हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं। और उसके बाद डालते हैं कुछ मसाले, जिसमें कुटा हुआ धनिया है वन टेबल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च है वन टीस्पून, अजवाइन डाल देना है वन फोर टी स्पून और ज़ीरा डाल देना है वन टीस्पून। साथ ही चाट मसाला डाल देते हैं वन टीस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए। और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें इसमें मिला लेना है ताकि लच्छे जो हैं प्याज के सारे खुल जाएं और सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएं, थोड़े से ये नरम हो जाएं। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे तरीके से इसे सब मिला लिया है। और अब इसमें डाल देते हैं बेसन। तो यहाँ पर मैंने एक कप मेजरिंग कप से माप कर बेसन लिया हुआ है और वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पर चावल का आटा लिया हुआ है। चावल का आटा ना हो तो आप कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर दीजिए, इससे पकौड़े बहुत kurkure बनकर तैयार होते हैं। साथ ही यहाँ पर हरी धनिया भी मैंने डाल दी है। और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से इसमें मिला लेते हैं। अभी हमें पानी नहीं डालना है, बल्कि अच्छे तरीके से इसमें मिलाएं, फिर जितनी पानी की ज़रूरत होगी उतना हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है और अब इसमें ये बहुत ड्राई है तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि जब इसे हम अच्छे से मिला के रख देंगे तो भी ये थोड़ा सा इसमें से पानी निकलेगा, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो इसे मैंने पानी डालकर बस अच्छी तरीके से इसे मिला लिया है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बस एकदम इस तरीके की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ये पतला नहीं होना चाहिए। तो इसे मैंने अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब यहाँ पर मैंने तेल रख दिया था एक कढ़ाई में गर्म होने के लिए। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है तो इसमें से टू से थ्री टेबल स्पून तेल जो है इसमें हमें डाल देना है। और इसे डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है। तो याद रखें कि गर्म तेल ही हमें इसे डालना है और अच्छे से मिला ले, इससे पकौड़े जो हैं अच्छे crispy बनकर तैयार होते हैं। तो बहुत अच्छे से इसको मिला लें। उसके बाद गर्म तेल में ही हमें पकौड़े डाल देना है। तो मैंने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई ली हुई है, इसमें जो है हीट ज़्यादा होता है तो पकौड़े बहुत अच्छे फ्राई होते हैं। तो जितने भी पकौड़े यहाँ पर एडजस्ट होंगे उतने मैंने यहाँ पर डाल देने हैं। तो यहाँ पर मैंने पकौड़े डाल दिए हैं। आप देख सकते हैं कि पकौड़ों का कलर चेंज होने लगा है। तो इसे हम पलट लेते हैं। अलट पलट कर ही अच्छे से इसे सेक लेना है ताकि पकौड़े जो है वो चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएं, अच्छे से फ्राई हो जाएं।
तो यहाँ पर मैंने अच्छे से देखिए फ्राई कर लिए हैं और सब पर इक्वल ही कलर आ चुका है। तो बस हमें इसे अब निकाल लेना है। बढ़िया सा ये ब्राउन कलर का हो चुका है। तो अब सारे पकौड़े जो है हमें यहाँ से निकाल लेने हैं। तो अब यहाँ पर हमें दूसरा बैच भी डाल देना है और उसे भी फ्राई कर लेना है। तो इसी तरीके से हमें सारे पकौड़े फ्राई कर लेना है। तो देखिए इस पर भी कलर बहुत अच्छे तरीके से आ चुका है। तो अब हम इसे भी निकाल लेते हैं और इसे निकालने के बाद कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो देखिए मज़ेदार और बहुत kurkure से हमारे पकौड़े जो हैं वो बनकर तैयार हैं। और मैंने इसे सर्व किया है ग्रीन चटनी के साथ और मैंने लाल टमाटर की लाल चटनी के साथ। आप अपनी पसंद की कोई भी चटनी बना के इसे सर्व कर सकते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं। तो इस इफ्तार आप इसे ज़रूर बनाइए। और अगर recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.